इस तरह से बहुत सारा तेल डालके तालू भरते है यह पारंपरिक है पहले सही लोग ऐसे करते आ रहे है जो सौप्ट जगा होती है उसमें तेल डालके उंगलियों से दबा दबा के तालू भरते है यह देखो इस तरह से मगर इस सही बात है क्या तो नहीं इस सही मेथड नही इस तरह से टालू नहीं भरनी चाहिए, डॉक्टर्स जो है, हमें इस तरह से टालू भरने के लिए मनाई करते हैं, पहले कैसे कुछ चीज़ों के रिसर्च नहीं होते थे, अभी रिसर्च में यह पता चला है, जो सौप्ट एरिया रहता है, बेबी का टालू का, वहां तचीह नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो जो स्पेस है, सौफ्ट वाली, वो दो हडो की जगा रहते हैं, इसलिए वहां पे प्रेस नहीं करना है, तो फिर कैसी टालू भरनी है, तो ए देखो, इस तरह से करना है, हाथ में तेल लगा के, उंगलियों जो है, उसका, आगे का एरिया ज लोको अच्छे से ओईल लगता है, इसे बाल भी अच्छे आते हैं, आप बोलोगे इस बेबी के बाल कैसे है, इसके बाल निकाले हुए है, इसलिए बेबी के इसे बाल है, इस तरह से अच्छे से मसाज करना है, पहले जो दिखाया था हमने उस तरह से टालू नहीं भरनी है वो गलत बात है इसलिए देखो इस तरह से अच्छे से मसाज करना है जैसे कि हम लोग अपना खुद का हेड मसाज करते है जिससे हमें रिलेक्स लगता है उसी तरह से बेबी को भी इस मसाज से रिलेक्स लगता है और मसाज का कामी वह ही है कि रिलेक्स लगे ए देखो बहुत शान्ती लग रही बेबी को